जब देश को बलिदान और कुर्बानी की जरूरत पड़ी है तो बिहार से अंगड़ाई उठा है और अंगड़ाई हो चुका है। जनता सड़कों पर उमड़ चुकी है। जनता कह रहा है कि तू भाई बैलेट पेपरवा वाला वोटवा को जो घालमेल करके हराया है उसको फिर से रिकाउंटिंग करो। और दूसरा बात कि ईवीएम के खिलाफ जनता उतर रहा है और पूरा विपक्षी कह रहा है कि भाई जब सस्ता में चुनाव हो जाता है कागजवा पर, बैलेट पेपरवा पर, तो तू ईवीएम के लेके काहे चल रहा है? पहला बात तो इस सरकारवे कितना दिन चलेगा इसका भी कोई गारंटी नहीं है। जब दुद्दू को लगा दिए हैं स्टेपनिया दाएँ और बाएँ, दाएँ डिप्टी या बाएँ डिप्टी सीएम, तो हर फैसला के ऊपर जो है अधिकार बाएँ दाएँ वाला का रहेगा। हमको लगता है कि नीतीश चाचा जो है कहीं ना कहीं फिर मौका अगर इनको मिला तो अल्टी पल्टी हो जाएगा। पहला सरकार है जो हर आंदोलन को कुचलने का काम किया है। यही वो सरकार है कि जब जब इस सरकार के खिलाफ कोई बोला है ना तो उसको कुचल दिया है। लेकिन कब तक ही कुचलेंगे, कितना दम है इनके लाठी में, वो भी देखा है, देख लेंगे। जितना भरना होगा जेल में ही भर लेंगे, लेकिन हिंदुस्तानी झुके वाला नहीं है। लोकतंत्र को बचा के हम विपक्षी रखेंगे। देखिए, सबसे पहले बात तो हम कहेंगे कि बिहार की जनता की स्थिति ऐसा हो गया है कि कापर करे सिंगार, कापर करे सिंगार मोरपिया आन्हर, यानी कि एक औरत जो होती है, सुहागन औरत, अगर उसका पति अंधा हो जाए तो श्रृंगार करके भी क्या करेगी। तो वही स्थिति आज हमारे बिहार का हो गया है। और देखिए, बिहार की जनता, बिहार का जनमत मुख्यमंत्री मान चुका था तेजस्वी को और अपना मैंडेट भी दिया। लेकिन आपके माध्यम से हम अपना पलटू चाचा को इतना जरूर कहेंगे कि आपको बधाई देते हैं कि मुख्यमंत्री आप बन गए, एन केन प्राक्रेन, साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल कर लिए आप। लेकिन आपसे बिहार की जनता बड़ा उम्मीद रखता है अब, काहे कि आपने वो उन्नीस लाख वाला जुमला दिया है तो उन्नीस लाख वाला पूरा करे पड़ेगा, और न तो हम विपक्षी जो है ना, बिहार से लेके आज दिल्ली तक जो है चैन से बैठने नहीं देंगे। अब पहला बात तो इस सरकारवे कितना दिन चलेगा इसका भी कोई गारंटी नहीं है। जब दुद्दू को लगा दिए हैं स्टेपनिया दाएँ और बाएँ, दाएँ डिप्टी या बाएँ डिप्टी सीएम, तो हर फैसला के ऊपर जो है अधिकार बाएँ दाएँ वाला का रहेगा। हमको लगता है कि नीतीश चाचा जो है कहीं ना कहीं फिर मौका अगर इनको मिला तो अल्टी पल्टी हो जाएगा।
कैसे देखते हैं आप जो लोगों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो खुद ही बेरोजगार हो गए इस समय पे, कैसे देखते हैं?
जी जी, जनता उनको किया है बेरोजगार, जनता तो करिए दिया है बेरोजगार। न तो सोचिए ना कहाँ इकहत्तर और कहाँ बयालीस।
आ, आज भी सबसे बड़ा पार्टी के रूप में अगर कोई उभरा है तो वो लालू जी के लाले ना उभरा है। लालू जी के लाले को ना जनता अपना मत दिया है। लेकिन ठीक है कि आप सत्ता का गलत दुरुपयोग किए, चुनाव आयोग सुन नहीं रहा है, कोर्ट में जाके अपील भी कर आए हैं, लेकिन चलिए आप बन गए तो इसको ज़्यादा दिन न मानिए कि टिकाऊ वाला बात है, लेकिन बड़ा तकलीफ है ये बात का। हर बिहारी को, हर उस समाजवादी सोच को रखने वाले को तकलीफ है कि क्या यही मेरा लोकतंत्र है। इसी लोकतंत्र की कल्पना करते हुए भगत सिंह जी अपना प्राण त्याग दिए थे। इसी लोकतंत्र की कल्पना करते हुए महात्मा गांधी जी ठंडी में भी एक धोती पर रहे थे। इसी लोकतंत्र के लिए बाबा भीमराव अंबेडकर जी संविधान लिखे थे। तो आज कहीं ना कहीं जो है ये भाजपा और भाजपा समर्थित जो लोग हैं, ये लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं, हत्या कर रहे हैं। लेकिन इनको मैं कहना चाहता हूं आपके माध्यम से कि जब जब देश को बलिदान और कुर्बानी की जरूरत पड़ी है तो बिहार से अंगड़ाई उठा है और अंगड़ाई हो चुका है। जनता सड़कों पर उमड़ चुकी है। जनता कह रहा है कि तू भाई बैलेट पेपरवा वाला वोटवा को जो घालमेल करके हराया है उसको फिर से रिकाउंटिंग करो। और दूसरा बात कि ईवीएम के खिलाफ जनता उतर रहा है और पूरा विपक्षी कह रहा है कि भाई जब सस्ता में चुनाव हो जाता है कागजवा पर, बैलेट पेपरवा पर, तो तू ईवीएम के लेके काहे चल रहा है? जो ईवीएम लावे वाला देश है, अमेरिका इतना बड़का देश है, वहाँ तो ईवीएम से चुनावे नहीं हो रहा है, और तू हमारे देश में काहे जबरदस्ती कर रहा है? सवाल नहीं उठना चाहिए ईवीएम पर, वोट पर सवाल उठ रहा है, लोकतंत्र पर सवाल उठ रहा है। और जब उस बात पे सवाल उठे तो उसको खत्म कर देना चाहिए। और प्रधानमंत्री जी से हम मांग करते हैं, चुनाव आयोग से मांग करते हैं कि अब जो चुनाव हो किसी प्रदेश में या लो, लोकसभा का, तो बैलेट पेपर से हो।
लेकिन आप ईवीएम को लेकर के सवाल उठा रहे हैं गामा जी, सवाल अब ये है कि आप ईवीएम को लेकर के सवाल उठा रहे हैं, लेकिन जो विपक्ष के जो बड़े नेता हैं, जो विपक्ष में बैठे हुए हैं, वो इसको लेकर के कभी सामने नहीं आ रहे, तो कैसे मतलब इस लड़ाई को लड़ी जाएगी?
नहीं नहीं आ रहे हैं, कैसे नहीं आ रहे हैं? हमारे समाजवादी के मुखिया माननीय अखिलेश यादव जी भी ईवीएम को कोट किए हैं कि आखिर खेल कब तक चलेगा भाई। आज वहां कर दिए, कल यहाँ यूपी का जनता परेशान है, फिर यहाँ भी खेल करेंगे, तो ये खेल कब तक चलता रहेगा इनका लोकतंत्र की हत्या का? तो हर घर से भगत सिंह को और चंद्रशेखर आजाद बन के और बाबा भीमराव अंबेडकर बन के सड़कों पर उतरना होगा, तब जाकर के इस लोकतंत्र की हत्या होने से बच सकता है।
क्या लग रहा है आपको जो 19 लाख लोगों को रोजगार देने की जो बात की गई थी, उसके बाद एक करोड़ महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने की बात की गई थी, 20 लाख लोगों को पक्का मकान देने की बात की गई थी बिहार में, क्या लग रहा है आपको कि जिस तरीके से जो एनडीए ने जो सरकार बनाई है, कैसे देखते हैं आप कि लोगों को वहाँ पर सुविधाएं मिलेंगी?
कुछ दिन बाद जो है ना, कोई ना कोई इनका मंत्री या बड़का बड़का नेता बयान दे देगा कि साहब ये चुनावी जुमला था, समझ गए? कुछ दिन कहे कि बिहार की जनता इनके 19 लाख जुमलों पर यकीन नहीं किया। कहे कि बिहार की जनता और पूरे देश की जनता ये देखा था कि 15 लाख भी जुमला था, महंगाई खत्म करेंगे भी जुमला था, दो लाख को दो, दो, दो करोड़ को हर साल रोजगार देंगे, वो सब जुमले जुमला रहा है। तो इनके बातों पर यकीन नहीं है। इस ताकत के दम पर सत्ता प्राप्त किए हैं, जनता इनको अपना मत नहीं दिया है साहब।
ये भी तो हो सकता है ना कि बिहार से ही कुछ बदलाव करने की सोच रही हो एनडीए की सरकार, कैसे देखें?
काहे का बदलाव करेंगे? ये बिहार को बदले का तैयारी कर रहे हैं। आज हम पढ़े हैं वो जगह पर एक कु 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 आया है एगो कोई फेसबुक के तरह के डबल ओ वाला कु, तो उस पर लिखा हुआ है कि पहला फिर एक राज्य बना बगैर मुस्लिम मंत्री वाला प्रदेश। बताइए ये सब बात चलेगा हमारे देश में? अरे जब जब देश संकट में आया है तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक थाली में खाना खा करके संघर्ष किया है। और जब जब विघटन की ओर हम गए हैं, जब जब हमारी ताकत कमी है, तो उसका कारण यही रहा है कि हम हिंदू मुस्लिम और सिख ईसाई ऊंच नीच जात पात की बात करने लगते हैं। उसी दिन हमारा देश की ताकत कमजोर होने लगता है। और जब से ही भाजपा आया है देश के ताकत कमजोरे हो रहा है, कहीं मजबूत हम नहीं हुए हैं साहब।
अच्छा, बीजेपी से लोग बाग लगातार ये डरते रहते हैं, चाहे जितने भी दल के नेता कि जो उनके साथ मिल करके लड़ाई लड़ती चुनाव मैदान में, ऐसा देखा जाता है एक समय आने के बाद से कि जो उनका जो बेस होता है वो कमज़ोर करने की कड़ी अपनाने लग जाता है बीजेपी, क्योंकि जो उसके साथ मिलता खत्म कर देती है पार्टी को।
बिल्कुल।
लेकिन इस मिथक को खुद भाजपा सरकार ने उत्तर बिहार में तोड़ने की कोशिश किया है। जैसे आप देख सकते हैं नीतीश कुमार की कम सीट आने के बाद
ना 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 ना, कौन कह रहा कि मिथक तोरा? मिथक एकदम एकदम वो अपना जो है चाल चलन न छूटे, वो पुराना कहावत है, चाल चलन न छूट गए। तो अब नीतीश जी के बैसाखी से तो भाजपा वहां ऑक्सीजन लिया। आज जब देखा कि भाई अब नीतीश जी नीतीश जी हो रहा है, तो कहला जब केंद्र में आपका पार्टनर, केंद्र में आपका साथी चिराग पासवान जी आए, अब खुलेआम भी पूरा विधानसभा में घूम के कह रहे हैं कि बीजेपी से बैर नहीं और नीतीश तेरा खैर नहीं, हम इनके हनुमान जी बन के घूम रहे हैं। तो ये नीति था नीतीश जी को कमजोर करने का। ये बात को नीतीश जी भी समझ रहे हैं, नीतीश जी भी इस दर्द को समझ रहे हैं। और दो जो दाएं बाएं दिए हैं स्टेपनिया, वो इसीलिए दिए हैं कि आवे वाला टाइम में जो है बहुत जल्दी इनको हटाने की तैयारी रहेगा। लेकिन डर है उनको भी कि भाई चाचा नीतीश हैं, कहीं भतीजा को भतीजा अगर मान लिए तो फिर गड़बड़ ना हो जाए खेल, इसलिए मजबूरी में। नहीं तो ये वही भाजपा है कि जिस शिवसेना के दम पर बॉम्बे में ऑक्सीजन प्राप्त किया, आज उसको ठोकर मारने का काम किया कि नहीं? हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे कहलाते थे, आज वो सेकुलर की बात कर रहे हैं, समरसता की बात कर रहे हैं, तो वो हिंदुए नहीं रह गए इनके नज़र में। आ आई जाके अलगाववादी से महबूबा मुफ्ती से सरकार बना ले तो ये पक्के हिंदुस्तानी राष्ट्रभक्त हो जाते हैं। ये जाकर के नागालैंड बोडो से जाकर के अपना संधि कर लेते ही पक्का राष्ट्रभक्त और एकदम देशभक्त कहलाएंगे। तो ये सब बात देखिए हमेशा ही जो है ना, अब जहाँ भी इसको पार्टनर जिसको भी बनाए हैं पहले उससे ताकतवा लिए हैं और फिर उसको चूस करके गन्ना के जिसे रसवा चूसा जाता है, सिठिया निकल जाता है, किसी काम का नहीं रहता है, वही इनके सहयोगियों का होने वाला है।
चलिए एक, एक, एक सवाल और भी उठ रहा है कि जो तेजस्वी यादव की जो रैली में जो भीड़ देखने को मिल रहा था, आखिर वोट में कन्वर्ट क्यों नहीं हो पाई? कैसे देखते हैं
वो वोट में तो होबे किया साहब, जनता रो रहा था, तीन दिन बिहार में लोग खाना नहीं खाया है साहब। वो तो जो इनके लोग हैं अंधभक्त की आया बाहर नीतीश की सरकार कहने वाले लोग थे, लेकिन वास्तविकता में आप लोग भी गांव-गांव घूमे हैं, वहाँ जा कर के बिहार के अंदर में देखे हैं लोगों के अंदर क्या उत्साह था, और जब रिजल्ट आया तो लोगों के घर का चूल्हा नहीं जला है साहब। लेकिन अभी भी हम अपने बिहार के सरकार नीतीश चचा से कहते हैं कि चलिए आप एन केन प्राक्रेन बन गए, हमरे बिहार का सुध ले लीजिए साहब। अब वो लाठी न चटकाइएगा, ये न कहिएगा कि ये बिहारी नहीं है, ये प्रवासी है, ये नहीं कहिएगा कि हमारे यहाँ रोजगार नहीं है, कोरोना का किट नहीं है, दवाई नहीं है, और वो जो फ्री में वैक्सीन वहाँ देवे के बतवा जो किए थे कि जहाँ भी रहेगा बिहारी उसको मिलेगा, तो वो भी देवे का तैयारी कर लीजिए न। देखिए हम सबको, हम सभी विपक्षियों को जो है ना, अब एगो न्यायपालिका पर भरोसा रह गया है कि वही लोकतंत्र को बचा पाए तो बचा पाए, और तो इनके जितना भी संसाधन है उस सबसे तो लोकतंत्र की हत्या करिए रहे हैं, पुलिस से लाठी से पिटवा रहे हैं, फर्जी मुकदमा लगवा रहे हैं, जहां इनका जोर चल रहा है कर रहे हैं। अब एगो न्यायपालिका है, न्यायपालिका पे उम्मीद करते हैं कि बाबा भीमराव अंबेडकर के हाथ के लिखे संविधान का वो पूरा सम्मान करेंगे, आज जो हमारा हक है वो हमको देंगे।
क्या? चलो एक आखिरी सवाल है मेरा गामा जी कि फ़िलहाल तो अभी नीतीश जी की सरकार फिर से बन गई है वहाँ पे, लेकिन जो युवाओं को 19 लाख लोगों को रोज, रोजगार देने की जो बात की गई थी, महिलाओं के लिए जो बात की गई थी, गरीब तबके के जो लोग उनके लिए जो बात की गई थी, अगर वो पूरा नहीं हो पाता है तो क्या मतलब क्या निर्णय लेगी वहाँ की जनता, कैसे देखते हैं?
जनता तो सड़कों पर आज उसी दिन से, जिस दिन से ये मुख्यमंत्री बने के तैयारी की है, उस दिन से जनता सड़क पर दौड़ रहा है। अब अगर इन न अपना वादा पूरा किए तो इनका क्या हाल होगा, समझिए कि फिर एक जेपी आंदोलन होगा।
लगातार सड़क पर रहती फिर भी बीजेपी जीतती है, ऐसा
वो तो मशीनमा के गड़बड़िया है, लोग अपने कहते हैं ना कि शासन तंत्र का जो है गलत इस्तेमाल करना। अरे लोकतंत्र में ठीक है कि आपको सत्ता देता जनता है, जनता के अंगूठा से आप राजा बनते हैं, ओकरा बाद जो है हम ही को दबाने का कोशिश करते हैं। यही पहला सरकार है जो हर आंदोलन को कुचलने का काम किया है। यही वो सरकार है कि जब जब इस सरकार के खिलाफ कोई बोला है ना तो उसको कुचल दिया है। लेकिन कब तक ही कुचलेंगे? कितना दम है इनके लाठी में, वो भी देखा है, देख लेंगे। जितना भरना होगा जेल में ही भर लेंगे, लेकिन हिंदुस्तानी झुके वाला नहीं है। लोकतंत्र को बचा के हम विपक्षी रखेंगे।